पत्ता से इस वक्त की बड़ी ख़वर मिल रही है सिमितीश कुमार राजभवन पहुचे हैं पहुचे हैं ये ख़वर अभी पत्ता से मिल रही है बयार में सियासी हलचल के बीच मुख्य मंत्री नितीश कुमार राजभवन पहुचे हैं मुख्य मंत्री नितीश कुमार सरकारी कारतर में शामिल होने के बाद सीधे राजभवन पहुच गए हैं तो इस वक्ती बड़ी ख़वर आपको पत्ता से बता रहे हैं जानकारी मिल रही है कि सेमितीश कुमार राजभवन पहुचे हैं राज़पाल से मुलाकात करने के लिए आप बता दे कि आज नेतारी सुभास्चेंद्र बोस की जैनती है और उन्हें शंधांजली अर्पित करने के बाद एक सरकाली कार्टर में शामिल होने के बाद सेमितीश कुमार सीधे राजभवन के लिए निकल गए हैं और बताये जा रहा है कि उनके साथ मंत्री विजय चौधी भी मौजूध हैं यानि कि दोनों ही राज़पाल से मिलने के लिए राजभवन पहुँचे हैं तो इस वक्ती बड़ी खबर राज़ानी पटना से मिल रही है सेमितीश कुमार राजभवन पहुँचे हैं बताया जा रहा है कि राज़पाल से मुलाकात करने के लिए राजवन पहुंचे हैं और मंत्री विजय चौधरी भी उनके साथ ही वहां मौजूद हैं जानकारी के मुताबिक आज सरकारी कार्तम में शामिल हुए सियनतीश कुमार उस वक्त डिपिडिसीयम तेजसी आदा भी उनके साथ थे और सरकारी कार्तम से लोटने के बाद वो सीधे राज़भवन पहुंच गए हैं शेलेंद्र समवाबदा ताधिक जानकारी के साथ मैसा जुड़ेवे हैं शेलेंद्र क्या जानकारी मिल पारी हैं सियनतीश कुमार राज़भवन गए हैं आप तस्वीर भी दिखा रहे हैं राज़भवन के खिक बार इसमार समलोग खड़े हैं और ये मुक्त मंत्री निटीश कुमार राज़भवन गए हैं तो पतना से आपको वरिखर बता रहे हैं हमारे सेयोगी शेलेंद्र में हमारे साथ जुड़े वे हैं और वो अधिक जानकारी इस पर देंगे लेकिन इसी बीच दर्शिकों को फिर से बड़ी ख़बर बता दें राज़ानी पतना से बड़ी ख़बर मिल रहे हैं सिमतीश नितिश कुमार राज़ भवन पहुचे हैं उनके साथ बिहार सरकार के वित मंतरी बिजए चौदरी बिऑ मैंने में और कारें उसके पार नहीं पहुंच लेकिन हैं या उनला में फ़िए है नितीश कुमार और चारिक मुलाकात करने राजभवन पहुंच सकते हैं और खास तोर पर देखे बिहार की जो बदलतीव सियासत के बीच चर्चाएं कई तरीके के हो रही हैं लेकिन फिलहाल जो तस्वीर है सुबह सुबह नितीश कुमार अचानक से राजभवन पहुंचे और राजिपाल से मुलाकात भी कर रहे हैं कारण क्या है यह पर नहीं हो पाया है नितीश कुमार जब निकल करके आएंगे उनके साथ जो लोग गए हैं वो पूरी बात की जानकारी देंगे लेकिन फिलहाल यह जानकारी है कि नितीश कुमार यहां पहुंच चुके हैं मुख्यमंत्री और राजिपाल की मुलाकात होती है लेकिन सबसे बड़ी बात है कि मुख्यमंत्री नितीश कुमार की एक गतिवीदियों पर बिहार की सियासत में नजर है नजर यह है कि आखी नितीश कुमार कौन-कौन सा कदम उठा रहे हैं हाल के दिनों में देखे जिस तरीके से सिक्षा मंत्री पर बड़ी कारवाई हुई शिक्षा मंत्री का बिभाग बदल दिया गया सिक्षा बिभाग में जो बीबाद चल रहा है केके पाठक हो मंत्री थे जिस वक्त की बात हो यह कि के के पाठक और राजभवन में कई तरीके के बीबात सामने आये क्लमिला के गई सकता है कि कैमिंदे मुझंदे हो सकते है नितीच्फ कुमार के राजभवन आने को ले करके काई मुद्दे है कि ले करके लेकिन गोज्यास कै anche नितीच्फ कुमार कहा दो है किन-किन लोगों से मिल रहे हैं क्या चल रहा है क्या खिचडी सरकार में पक रही है इन चीजों को ले करके भी कई तरीके के कयास जो है वो लगातार पिछले कई दिनों से लगाया जा रहे हैं और ऐसे में सुबह सुबह मुख्यमंत्री नितीश कुमार जब राजभवन पहुंचते हूं तो हर को यह जानना चाह रहा है कि आखिर नितीश कुमार अचानक सुबह सुबह राजभवन क्यों पहुंचे हैं किन मुद्धों पर राजपाल से बात हो रही है यह सवाल हर लोगों के जहन में है और जो फिलहाल फौरित और पर दिखाई दे र जाते हैं बिदान सभा का सत्रों सिक्षावी भाग से जो मामला हो इन तमाम मामलों को ले करके उम्मीद जताई जा रही है कि नितीश कुमार से उनकी इस वक्त मुलाकात चल रही है देखना होगा जब नितीश कुमार बाहर निकलते हैं उनके साथ जो लोग गए हैं उनसे लेने की कोशिश होगी कि आखिर चल क्या रहा है आखिर नितीश कुमार राजभवन क्यों गए हैं और राजपाल से बाचीत हो रही है तो तक्रीबन 15 मिनट से 20 मिनट का वक्त है जब नितीश कुमार अंदर मौजूद है 15-20 मिनट से और कुछी देर के बाद माना जा रहा ह है कि नितीश कुमार जब निकल करके आएंगे तब उनसे बाचीत करने की कोशिश करेंगे जानने की कोशिश करेंगे कि मुलाकात में क्या बाचीत हुई है एक राजभवन के तस्वीर दिखा रहे हैं कि जो अंदर जो मुलाकात है जो गाड़ियां है मुख्यमंत्री का जो बाहर आएंगे और उसके बाद दीखना होगा कि आखिर ये जो मुलाकात थी ये अवचारिक मुलाकात थी या कोई इस मुलाकात के पीछे का कोई खास मकसद या देखने वाली बात होगी लेकिन फिलहाल नितीष कुमार के साथ मंत्री बिजय चौदरी भी मौझूद है और ग आज सेवितीश कुमार पहले सरकारी कारक्रम में शामिल वे उस वक्त डेपिडिसियम देश्वी आदब भी थे तो पहले से ये तैय नहीं था कि राजवन उन्हें जाना है अचानक राजवन गए हैं क्या लगता है और क्या कुछ बाचीत हो सकती है कभी-कभी राजवन कर्ट राजवन कोई भी हो लेकिन नितीश-कुमार की तरफ से यह पहल हमेशा से की जाती रही है और इस वक्त भी नितीश-कुमार अंदर है कुछ दिन पहले भी niemand ऑचल रहा है जो खिछड़ी सियासिक कड़ी पक रही है उस बीच में नितीश-कुमार की यहां जो मुलाकात होती है वो काफी महत्पून हो जाती है इसके पीछे कई माइने भी हो जाते हैं कि आखिर अचानक नितीश कुमार राजपाल से मिलने क्यों पहुंच गए क्या कोई सिक्षावी भाग से जोड़े मामले हैं या फिर जो बजट सत्र है बजट सत्र को लेकर के मुख्यमंत्री गए है लेकिन यहां यहां यह भी सवाल है शेलेंद्र की आज जब सरकारी कारक्रम में मुख्यमंत्री शामिल हुए तो डिपडिसीयम देजस्वी आदब भी साथ थे और जब राजपन मुख्यमंत्री जाते हैं तो उनके साथ डिपडिसीयम नहीं है क्या इसको लेकर भी कुछ कय लगाये जा सकते हैं कि देखिए यह कोई बड़ी बात नहीं है कि मंत्री हो और अन्य मंत्री हो वहां पर मौझूद रहें लेकिन जो नितीश कुमार के करीबी मंत्री में से जाने जाते हैं विजय चौधरी और हर दम साथ दिखने वाले मंत्री में भी विजय चौधरी का नाम सामिल है वो इस वक्त उनके साथ में जो जनकारी मिली है मुख्यमंत्री के साथ में वो मौझूद हैं और देखे कई बिस्यों पर बाचीत हो सकती है राजभवन के अंदर लेकिन जो बिहार की जो सियासी हालात है उस हालात के बीच यह दिनितीश कुमार यहां जानकारी आप तक जो आप महें दर्शकों को बता सकें मतलब इसे हम बस एक आपचारिक मुलाकात ही समझें बिलकुल मेरी समझ से तो आपचारिक मुलाकात लेकिन जितन रा मांजी ने सुबाई ट्वीट किया है उनकी तरब से कहा जा रहा है कि विहार में खेला होने वाला है प्रिलांसर है उनके बारे कुछ नहीं करना प्रिलांसर है राजनित के आजी प्रिलांसर है जी जी निरत जी आज डिपडे सियम ते जसी आदब भी शामिल थे सरकारी कारक्रम में जब मुख्यमंत्री वहाँ पर थे, तो फिर मुख्यमंत्री सिर्फ विजय चौधरी के साथ ही राजवन गये, डिपिड़े सियर नहीं गये राजवन को सूचना दी गई होगी नहीं कौन-कौन लोग जाए, जो इन्नों का नाम तर था वो लोग गये अमुमन ये जानकारी पहले मिल जाती थी कि राजवन से आज मुलकात हो सकती है, लेकिन आज सुभा अचानक जाना और बिहार में जिसरी के से अभी सियासी हलचल चल रही है, उस लिहाँ से क्या महतपून नहीं माना जाय से? मैंने एक सामाने रूबीन प्रत्रिया का किसा है कर रहे हैं कि बिहार में कुछ खेला होने वाला है, और ये बता रहे हैं, जितना मान जी सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म एक्सपर उन्होंने ये लिखा है, आप बता दे किस से पहले भी जितना मान जी ने बयान भी दिया था, जिसमें वो कह रहे थे कि बिहार में कुछ कि बिल्कुल कि जीतनरा मांजी के किसी पोस्ट का मतलब तो होता है लेकिन फिलहाल उनके बयान का या उनके किसी भी टूइट का बहुत मतलब नहीं निकालने का वक्त अभी आया है और खास तोर पर जीतनरा मांजी देखे तो पिछले कई दिनों से इस तरीके के लगातार अभाल यह है कि नितीज जी राजभवन गए जो विहार की सियासत बदल रही है तो हर लोग यह जानना चाह रहे हैं कि नितीज कुमार का अगला कदम क्या होगा हाल के दिनों में जो जो फैसले नितीज कुमार ने लिए उसके बाद सिक्षा मंतरी का बदलना फिर जो सीट स सेरिंग की बाद चीत चल रही है उसमें कॉंग्रेस से नाराजगी सामने आना और उसके साथ साथ कई ऐसे मामले सामने आये जदियू के द्वारा कॉंग्रेस पर कई बार प्रतिकिरिया दी गई फिर अचानक से लालुपरसाद यादब और तेजस्वी यादब उन से जाकर के मिलते हैं एक घंटिक मुलाकात होती है और ठीक इसके दो तीन दीनों के बाद सिक्षा मंत्री बदल जाते हैं दूसरी और राजभवन और सिक्षा विभाग में जो टकराहत है उसे भी खत्म करने की कोशिश इतीश कुमार जरूर करेंगे केके पाठक ने कई ऐसे की श्रुबात होती है और नितिश कुमार सरकार के मुख क मुखिया है तो उसकी बीजाई से या फिर यह प्लील॥ Арीक मुलाकात भी हो सकती है लेकिन इस मुलाकात के बारे में फिल्हाल कुछ भी कह पाना अभी मुश्चिल है क्योंकि नितीश कुमार इस वक्त राजभवन में है उनके साथ उनके बेहत करीबी जो मंत्री है बिजे चौधरी वहाँ पर मौझूद है और इन दोनों नेताओं की बाचीत हो रही है हलाकि फिल्हाल फौरी तोर पर जो दिखाई दे रहा है इसे साफ तोर पर कहा जा सकता है कि ये मुलाकात और चारिक मुलाकात है इन दोनों की और खास तोर पर कई मामले होते हैं लेकिन शुनेतर यहां आपसे में ये भी समझना चाहूंगी कि अभी जो सियासी हलचल खासतर पर बिहार में देखने को मिल रही है और अलग-अलग दावे किये जा रहे हैं बले जितन रामानजी के पोस्ट को जीरी की तरफ से दरकिनार किया जा रहा हो लेकिन ऐसे कयास आखिर क्यूं लगाये जा रहे हैं सवाल ये भी बनता है कि क्यूं ऐसी कयास बाजी शुरू हो गई है कि कुछ बड़ा होने वाला है बिहार में कुछ बड़ा बदलाव देख को मिलने वाला है देखे नितीज कुमार को लेकर के ऐसी बात इसलिए कही जाती है क्यूंकि एक बार नहीं कई बार ऐसे मौके आये हैं जब नितीज कुमार ने अचानक पाला बदला हो अचानक जो तस्वीर है सियासत की वो बदल गई है और इस वक्त जब इंडिया सामने आ रहे हैं और खास करके जो इंडिया गठवंदन है उसमें भी धरजनों विवाद हैं तो उन विवादों के आधार पर ये कयास जरूर लगाये जा रहे हैं कि क्या नितीज कुमार फिर कोई बड़ा नीरने करने जा रहे हैं या फिर नितीज कुमार क्या फिर कोई ज क्या कुछ कारण आपको पता है जो आप हमाई साथ साजा कर सकें? इसको लेकर के जो तरह तरह की बातें की जा रही है इसका कोई माईने मतलब नहीं है ये एक सामान सिष्टा चार मुलाकात है और जो भी बातें होंगी वो महामहिम राजिपाल और माननी मुख्यमंत्री जी के बीच में होंगी लेकिन अचानका सुभा सरकारी कारकर में शामिल होना वहाँ डिपड़ी सीम भी मौजूद थे और उसके बात फिर मुख्यमंत्री और मंत्री विजय चौधी ही सिर्फ मुलाकात करने पहुँचे तो क्या इससे समझा जाए बस एक आपचारिक मुलाकात है? इसमें समझाना क्या है यार समझाना क्या है? बिरोधियों को ये एहसास हो चुका है कि इस वार उनकी नईया डूबेगी तो इसलिए वो इस तरह से भरम फैलाते हैं, अफवा फैलाते हैं, इस पर चर्चक, इससे कुछ हासिल होना नहीं है ये लितीस तेजस्वी की सिरकार पूरी सरह से मजबूती के साथ महा मजबूत है, महा गठवन्धन और महा बिजय करेगा, किसी को कुछ मिलने वाला नहीं है, ये भिरोधियों बेकार की बातें जो कर रहे हैं, इस से उनको कुछ हासिल नहीं होना है, इस तरह से अटूट है जेडियों भी कह रहा है कि सब ठीक है, तो ये विपक्ष ऐसी बातें कर क्यों रहा है? इस ती माटने के मामले में बिहाद ने अस्तापित किया, इस सरकार ने, नितिस से यस्वी की सरकार ने, बता ये चर्चा इस पर होनी चाहिए, अभी जो काम हो रहा है उस पर चर्चा होनी चाहिए, तो चर्चा कहा हो रहा है कि नितिस कुमार जी जा रहे हैं, वो सरकार जा पर सब चीज बता करके ही मीडिया में नहीं किया जाता है जब अगर माननिय मुख्यमंत्री जी गए महामहिम राजपाल से मिलने तो यही क्यों अर्थ लगाया जा रहा है कि कुछ गड़बन है हम का रहे हैं डंके की चोट पर का रहे हैं चल रही है चलते रहेगी और दोहजार चोबिस का लक्ष जो है दिल्ली से भाजपा का सपाया करेगी पूरा इंडिया गटवन्न इंटेक्ट है चले बहुत बहुत शुक्रिया मुर्ट इंजे जी हमाय साथ जुड़ने के लिए और बातचीत करने के लिए तो देखे आरजपी की प्रवक्ता मुर्ट इंजे तिवारी मासा जुड़े थे जिन्होंने कहा कि ये सिर्फ एक आपचारिक मुलाकात है शेलंद्र मैं साथ लगातार बने वे हैं शेलंद्र देखे आरजपी की तरफ से भी अब कहा जा रहा है कि ये सिर्फ आपचारिक मुलाकात है ऐसे किसी और तरीके से ना समझा जाए बिल्कुल देखे आरजपी और जद्यू दोनों ने कहा है कि आपचारिक मुलाकात है और फिलहाल इस मुलाकात पर कुछ भी बहुत अधिक अभी कहने की जरुवत नहीं दिखाई दे रही है हलाकि नितीज कुमार इसके पहले भी राजभवन जा करके बड़ा नीरने लेते रहे हैं इसलिए लोगों को कही ने कहीं एक अधिक आखिर जब बिहार में सियासी खिचडी पक रही है उस बीच नितीज कुमार सुबह सुबह राजभवन पहुंच जाते हैं तो इस बात को लेके कयास जरूर लगाई जा रही है लेकिन फिलाल देखे कई मुद्दे हो सकते हैं नितीज कुमार के राजभवन जाने के सरकार से जुड़े मुद्दे राजभवन और सिक्षाई विभाग से जुड़े मुद्दे तो कई मुद्दे हो सकते हैं जिस पर बाचित की सभावना है राजपाल और मुख्यमंत्री नितीज कुमार में ये साफतर पर पहले भी देखा गया है लेकिन नितीज कुमार अक्सर जब कोई बड़ा निर्णे लेते हैं तो इसी तरीके से अचानक राजवबन पहुंच जाते हैं अगर हमारे दर्शे को बता पाएं कि इससे पहले जब भी अचानक सीयम राजवबन से मिलने पहुंचे हैं तो क्या कुछ बड़ा हुआ है उस आधार पर हम इसको देख रहे हैं इस मुलाकात को भी कि देखे नितीश कुमार का वो छंड जब एक अने मार्ग जो ठीक सामने इधर हैं तसीविरों के जरिये दिखाना चाहेंगे एक अने मार्ग है और यहां वो बैठक कर रहे थे और बैठक के बाद सीधे नितीश कुमार राजवबन पहुंचे थे जब वो एंडिये के साथ पहली बार उसके बाद वो पहुंचो उस वक्त भी नितीश कुमार इस्तिफा लेके गए और जीतन रामाजी को साथ लेके गये तो एक चन्ड वो था उसके बाद जब आरजडी के साथ नितीश कुमार थे उसमें भी कहा जा रहा था इसी तरीके से कि all is well है all is well है लेकिन नि जो गतिवीदी होती है सियासत में वो अभी फिलहाल देखने को नहीं मिल रहा है लेकिन नितीश जी इस वक्त पहुंचे है राजिपाल से मिलने के लिए गवर्नर से उनकी मुलाकात हो रही है हलाकि जिस सरकारी कारिकरम में नितीश जी पहुंचे थे वहां गवर्नर भी माजूद है तो